उपायुक्त HAMIRPUR राकेश कुमार प्रजापति ने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि वे खाद्यान्न की गुणवत्ता सुनिश्चित बनाने के लिए नियमित रूप से निरीक्षण कर नमूनों का एकत्रीकरण करने के बाद जिला में प्रतिबंधित पॉलीथीन का प्रयोग करने वालों के विरुद्ध कार्रवाई सुनिश्चित करें। जिला स्तरीय सतर्कता एवं सार्वजनिक वितरण समिति की त्रैमासिक समीक्षा बैठक की वे अध्यक्षता कर रहे थे। उन्होंने खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता मामले विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिए कि वे HAMIRPUR शहर में 100 वरिष्ठ नागरिकों तथा दिव्यांगजनों को चुनें और स्वयं नियमित तौर पर चेकिंग करें कि क्या इन लोगों को एलपीजी की डोर डिलीवरी हो रही है। यदि एलपीजी की डोर डिलीवरी नहीं हो रही है तो इसे सुनिश्चित बनाया जाए ताकि इन लोगों को किसी भी प्रकार की परेशानी न हो। उपायुक्त HAMIRPUR ने कहा कि इस प्रकार अधिकारी दूसरे चरण में ग्रामीण क्षेत्रों में भी इस प्रक्रिया को अपनाएँगे तथा वरिष्ठ नागरिक, दिव्यांगजनों तथा बुजुर्गों को एलपीजी की डोर डिलीवरी सुनिश्चित की जाएगी। उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि वे शहर तथा ग्रामीण क्षेत्रों में एलपीजी की नियमित आपूर्ति सुनिश्चित बनाएँ तथा एलपीजी सप्लाई वाली गाड़ी में लाउडस्पीकर के माध्यम से लोगों को सूचित करें ताकि प्रत्येक उपभोक्ता को एलपीजी समय पर उपलब्ध हो सके। बैठक में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के अंतर्गत चलाई जा रही विभिन्न योजनाओं की भी समीक्षा की गई। उन्होंने बताया कि इस अधिनियम के अंतर्गत जिला में दो लाख तिरतालीस हजार नौ सौ अट्ठावन लाभार्थियों के चयन लक्ष्य की तुलना में विभाग द्वारा दो लाख सत्तर हजार लाभार्थियों का चयन किया गया है। उन्होंने संबंधित अधिकारियों को लाभार्थी चयन के लक्ष्य को निर्धारित अवधि में पूरा करने के निर्देश भी दिए। उपायुक्त ने विभाग के अधिकारियों को ये भी निर्देश दिए हैं कि वे जिला के प्रत्येक डिपो तथा उचित मूल्य की दुकानों पर उनके खुलने का समय, शिकायतकर्ता का नाम प्रदर्शित करता हुआ बोर्ड दुकान के बाहर लगवाना सुनिश्चित करें ताकि उपभोक्ता को किसी भी प्रकार की परेशानी न हो। बैठक में जिला के डिपुओं तथा उचित मूल्य की दुकानों के माध्यम से मिट्टी के तेल की आपूर्ति सुनिश्चित बनाने तथा नई उचित मूल्य की दुकानें खोलने पर भी विस्तार से चर्चा की गई।
इसमें जैसे हमारे जो फेयर प्राइस शॉप्स हैं, जहाँ जहाँ पे स्थिति ख़राब है उनकी इंस्पेक्शन वगैरह की जाती है और साथ ही साथ जो नई दुकानें खोलनी है उनके बारे में फैसला लिया जाता है। आज जो एक अहम फैसला लिया गया है कि कई जो हमारे जनता के प्रतिनिधि हैं उनसे एक शिकायत आ रही थी कि जो हमारे डिसेबल्ड लोग हैं, जो हमारे सीनियर सिटीजन्स हैं, उनके पास सिलेंडर्स पहुँच नहीं पा रहा है, तो उनको होम डिलीवरी नहीं हो पा रही है। तो उसमें हमने डायरेक्शन दिया डीएफएससी को कि आप हंड्रेड ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई करें और पर्सनली इसका इंस्पेक्शन करें और रिपोर्ट दें।